आज की सबसे बड़ी खबर के साथ करेंगे सियासी बुलिटिन की शुरुआत इमरान खान के प्रधानमंत्री बनने के बाद जो अंदेशा हिंदुस्तान ने जताया था वो बिलकुल सही साबित हो रहा है पाकिस्तान अपनी कर्तूतों से बाच रही आ रहा आज भारती जवा जवान का गला काटा तीन पुलिस वालों के हत्या स्पियों के इस्तीफे आतंकी के नाम पर स्टाम्प दो आतंकियों का अंत पंचायत का घर फुंका सिरंगे में लिप्टा ये ताबूत उन जवानों का है जिन्होंने आतंकियों के आगे जुकना नहीं बलके शहीद होना पसंद किया सुरक्षा बलों के ओपरेशन से खौफ में आये आतंकी घाटी में देह्शत का मौहल बना रही है और इसी में तीन जवानों की अग्वा करके हत्या कर दी गई है आतंकियों के कोशिश घाटी में आतंक का मौहल बनाकर जवानों के जज़वे को तोड़ना है देश के दुश्मन इसमें काम्याब भी हो रही है आधा दर्जन से जादा जमुकश्मीर पुलिस के एस्पियों नौकरी से स्तीफे दे चुके हैं बोड़ा माँ बाप है, बेहन है, बीबी है, बच्चे है इस देव हो रहे कि आप ड्यूटी पे माँ जाए ये आतंकियों की नए रड़नीती है, जिसमें युवा जमुकश्मीर में सुरक्षाबलों की मदद ना करें क्योंकि जैसे आतंकी अपने नापाक मनसूबों को अंजाम देने की प्लानिंग करते हैं, सुरक्षाबल उन्हें धेर कर देते हैं बांदीपोरा में सुरक्षाबलों ने दो और आतंकपादियों को मार गिराया है लेकिन इतने भर से बात नहीं बनने वाली, देश जवानों के खून के हर कत्रे का हिसाब चाह रहा है दो दिन पहले बॉर्डर पर पाकिस्तान ने ये सब जवान के साथ हैवानियत की थी देश इस हैवानियत का बदला मांग रहा है देश के अंदर इसको लेके बहुत ज़्यादा आक्रोश है लोगों के अंदर कि आखिर कब तक इस देश के जवानों को पाकिस्तान इसी तरह से मारता रहेगा इसी तरह से यातनाई देता रहेगा आखिर हमारा देश इतना बेबस, हमारी केंदर सरकार इतनी बेबस क्यों नजर आ रही है हम लोग एक्शन चाते हैं, हम लोग केवल भाशन बाजी नहीं चाते अरवंद के जिवाल आज हर्याना के सोनी पत में शहीद नरेंद्र के घर गए थी पाकिस्तान ने एसे समय में दहशत का ये माहौल बनाए है जब भारत और पाकिस्तान के विदेश मंत्री से बात होने की खबर सामनी आई है कल हे चठी भेश कर पापी पाकिस्तान के पियम ने बादशीत की पेशकर्श की थी लेकिन भारत की लोग बोली नहीं बल्कि गोली से हिसाब की मांग कर रही है पाकिस्तान के नए प्रधान मंत्री इमरान खान का असली चेहरा सामने आ गया है वो भी उनके कारेकाल के शुरुवाती दौर में ही ऐसे महौल में पाकिस्तान से बात करने का कोई मतलब ही नहीं है बिल्कुल अर्थ ही नहीं है इस बदलेवे परिस्थिती में भारत और पाकिस्तान के विदेश मंत्रियों के बीच नियॉक में कोई मुलाकात नहीं होगा पाकिस्तान की दोगला पंथी देखिए एक तरफ वो बात करने की बात कर रहा है तो दूसरी तरफ उसके पाले हुए आतंग की लोगतंत्र बहाली में बाधा पहुचा रही है राजी में पंचाय चुनाव होनी है उससे पहले इस तरह की घटना को अंजाम देकर पाकिस्तान कश्मीर में अशांती फैलाना चाहता है जरूरत है इसका मुहतोर जवाब देनी की इसलिए देश आज सर्जिकल स्ट्राइक वाले महीने में सर्जिकल स्ट्राइक पार्ट टू की मांग कर रहा है सरकार तै करें इंट का जवाब पत्थर से क्योंकि इस पाकिस्तान को सबक सिखाना बेहत जरूरी है तीन दिन पहले 18 सितंबर को टैगर हिल पर पाकिस्तान के हमले में हवलदार रशीद काठार शहीद हो गया थी शहीद का पार्टिव शरीर आज राजिस्तान के ब्यावर पहुंचा तो हजारों लोगों की भीड अंतिम विदाई के लिए उम्री अमर रहे के नारों के साथ पूरा इलाका गूचता रहा इस थाने नेता वधायक भी स्रद्धांजरे देने के लिए पहुंचे लेकिन शहीद का परिवार चाहता है कि देश पर आख उठाने वाले दिश्पनों को मुहतोर जबाद दिया जाए मेरे पापा नदेश के लिए पनी जान देती है बहुत मेरे चोटे भाई ये दो एक उपड़ा भाई ये और भी आदमी में जाना करते हैं वह से लोग उपनी जान देते है और नदेश के लिए सब को दुख होता है आपको रखे आगे